श्रद्धा कपूर, अक्षय कुमार और अजय देवगन से बड़ी एक्ट्रेस बन चुकी हैं। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका क्या हाल बॉलीवुड एपिसोड नंबर 57 में। और आज की सबसे बड़ी खबर यही है कि श्रद्धा कपूर की जो मूवीज हैं वो ज़्यादा पैसे कमाती हैं अक्षय कुमार और अजय देवगन से। बता दें, स्त्री टू जो मूवी रिलीज होने वाली है, मूवी ने पाँच करोड़ एडवांस बुकिंग कर ली है और एक्सपेक्टेड है ये मूवी पहले दिन तीस करोड़ से ज़्यादा की कमाई कर ले। वहीं अगर पिछली दो मूवीज़ की बात करें, अजय देवगन की मूवी थी औरों में कहाँ दम था और अक्षय कुमार की सिरफिरा मूवी का 20 करोड़ का कलेक्शन था, औरों में कहाँ दम का था 10 करोड़ का कलेक्शन, तो कुल मिला के उनका लाइफ टाइम कलेक्शन 30 करोड़ है और इनकी एक मूवी पहले दिन की 30 करोड़ की ओपनिंग करने जा रही है। इससे ये पता चलता है कि अच्छी मूवी बनाओगे तो ही लोग देखने आएंगे और बहुत ज़्यादा लोग देखने आएंगे। इस वजह से अच्छी मूवी बनाओ, बड़े एक्टर्स से ज़्यादा फर्क नहीं पड़ता है। अब अगली खबर है जैकलीन फर्नांडीज की। वो 39 इयर्स की हो गई हैं, आज उनका जन्मदिन था, बट वो न्यूज़ में क्यों रही? आपको पता है कि सुकेश चंद्रशेखर जो कि एक कॉनमैन है, जिन पे केस भी चल रहा है ईडी का 200 करोड़ की धोखाधड़ी का, उन्होंने जैकलीन को एक याट गिफ्ट की है, प्राइवेट याट, और साथ के साथ उनके 100 फैंस को 15 प्रो फोन गिफ्ट देने की बात कही है। ये कितनी बड़ी बात है भाई। और आपको बता दें कि जैकलीन जो है वो इस टाइम पर उनसे मिल भी नहीं रही हैं और तब भी वो ये काम उनके लिए कर रहे हैं, तो ये कितनी बड़ी बात है। तो इस पर लोग मजाक बना रहे थे कि आजकल के जो बॉयफ्रेंड्स हैं वो तो अगर गर्लफ्रेंड्स साथ में हो तो कुछ नहीं करते, ये तो जब गर्लफ्रेंड छोड़ चुकी है एक हिसाब से तब इतना कर रहे हैं। अगली खबर है कि शाहरुख खान के बेटे अब्राहम जो हैं वो अभी भले ही छोटे हों बट उन्होंने डेब्यू कर लिया है। जी हाँ, किसी मूवी में एज एन एक्टर नहीं बट एज अ डब, मतलब उन्होंने मुफासा the lion king जो कि एक नई कार्टून मूवी आने वाली है डिज्नी हॉटस्टार पे, उसमें उन्होंने डबिंग की है हिंदी में। तो उस पर लोग ये कहने लगे कि शनाया कपूर से पहले तो इसका डेब्यू डेब्यू हो गया है। शनाया कपूर आपको याद होगा, वो अंबानी की शादी में उनका बैग चेक हो रहा था बाहर और वो गुस्सा कर रही थी, तो कई लोगों ने उन, उनको जब भी ट्रोल किया था कि भाई इतने बड़े बड़े लोग आएंगे तुम्हारे बैग्स को तो चेक करेंगे ही, इसमें बड़ी बात क्या है। खैर last but not the least, Hina Khan आपको पता ही है एक काफ़ी अच्छी एक्ट्रेस हैं, उन्होंने एक और अच्छी मिसाल पेश की है। उन्होंने बांग्लादेश में इस वक्त जो हिंसा चल रही है उसमें हिंदुओं को टारगेट किया जा रहा है, वो उन्होंने लिखा कि no community should go through such horrific acts. इससे ये पता चलता है कि भाई वो भारत में या विदेश में या कहीं पर भी कोई भी माइनॉरिटी है उनके लिए आवाज़ उठाती हैं और यही ऐसा हमारे यहाँ के एक्टर्स को और लोगों को भी करना चाहिए। खैर ये थी आज की खबरें। अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक जरूर कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। हम रोज़ आपके लिए बॉलीवुड रिलेटेड न्यूज़ लाते रहते हैं। धन्यवाद।